Hello friends, welcome to CONSTANCE MIND. PhD प्रवेश परीक्षा के बारे में आप लोग बहुत सारे क्वेश्चन कर रहे थे कि पेपर फर्स्ट का जो सिलेबस है उसको बताया जाए। Telegram Channel पर हमने पहले भी दे रखा था, फिर से दे देंगे। हिंदी और इंग्लिश दोनों में सिलेबस आपको देंगे। जो research methodology and teaching aptitude, मतलब teaching aptitude and research aptitude या मेथोडोलॉजी जो भी है, इसका जो सिलेबस होता है ये एक ही होता है। कोई भी यूनिवर्सिटी अलग-अलग सिलेबस नहीं निकालती है Research Methodology का। ये यूजीसी का सिलेबस जो होता है वो फॉलो होता है। और जो आपके सब्जेक्ट्स का सेकंड पेपर होता है वो हर जगह उसका सिलेबस जिस यूनिवर्सिटी में आप अप्लाई करते हैं उसके एमएससी के सिलेबस से मैच करता है। तो जो आपका सब्जेक्ट होता है उसको तो आपने अपने पीजी में पढ़ा होता है अच्छे से, चाहे एमएससी हो, एमए हो, कुछ भी हो। लेकिन जो फर्स्ट पेपर है Research Methodology, इसका सिलेबस जानना बहुत ज़रूरी होता है। तो इसका सिलेबस इस वीडियो में पूरा डिटेल सिलेबस हम आपको बताएंगे और कुछ सैम्पल क्वेश्चंस भी रहेंगे, हम आपको दिखाते चलेंगे। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, आपके लिए ये बहुत ही लाभदायक होगा। यूजीसी बार-बार इनमें जो है संशोधन कर रहा है और नई एजुकेशन पॉलिसी के तहत शिक्षा की गुणवत्ता, रिसर्च की गुणवत्ता को बढ़ाने के लिए अब नेट को मैंडेटरी किया जाएगा कि जो पीएचडी में एडमिशन लेना चाहते हैं वो नेट अवश्य क्वालिफाई करें। तो ये बहुत ज़रूरी है कि आपको इन सिलेबस पर ध्यान देना शुरू करना चाहिए। जो नेट के एग्ज़ाम्स दे रहे हैं वो जाहिर सी बात है कि उनका सिलेबस तो कवर हो चुका होगा। उनके लिए यही रिक्वेस्ट है कि वो जो है अपने सिलेबस को फिर से रिवाइज़ करें और पिछले पाँच वर्षों के क्वेश्चंस जो हैं, previousyearquestions यूजीसी के, उसको आप बिल्कुल सॉल्व करें। ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा मददगार साबित होगा और आने वाले सभी एग्ज़ाम के लिए आवश्यक भी है, क्योंकि नई एजुकेशन पॉलिसी के तहत बहुत ही स्ट्रिक्ट पेपर होगा और जैसे ही आपको एडमिशन नहीं मिल पाते थे, अब एडमिशन मिलना आसान होगा। जो बंदे जेआरएफ क्वालिफाई करके बैठे हैं उनकी टाइम पीरियड ख़त्म हो जाती है और उनको जो है एडमिशन नहीं मिल पाता, लेकिन ऐसा अब नहीं होगा। अब जो भी हैं सभी को एडमिशन्स जो कैपेबल हैं, जिनके अंदर वो कैपेबिलिटीज़ हैं, वो ज़रूर एडमिशन पा जाएंगे। तो हम Research Methodology के सिलेबस देखते हैं। ये सिलेबस सभी यूनिवर्सिटी के लिए काम करेंगे। UGC NET paper first subject general paper on teaching and research aptitude. आपको बता दें कि ये जो पेपर होता है ये सिर्फ आपके टीचिंग या रिसर्च की जो कैपेबिलिटीज़ हैं उनको जांचने के लिए होता है।
और ये देखा जाता है कि कैंडिडेट के अंदर रिसर्च के लिए कितना अवेयरनेस है और इसी के एनालिसिस के लिए ये क्वेश्चंस और ये सिलेबस बनाए गए हैं। इसमें general awareness and knowledge of source of information expect किया जाता है कैंडिडेट से कि वो इसका जवाब दें और इस टाइप के क्वेश्चन बनाए जाते हैं। कैसे आप पीपुल्स, लोगों के बीच इंटरेक्ट कर पा रहे हैं, लोगों से इंटरेक्शन आपका किस प्रकार से है, इन्वायरमेंट से, नेचुरल रिसोर्सेज से तथा अपनी लाइफ में आप किस प्रकार से इंटरेक्ट हैं। और हिंदी में भी ये सारे दिए हुए हैं, देख सकते हैं आप। अगर आपको इंग्लिश में नहीं समझ में आता है तो आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो हिंदी में भी ये दे रखा है, ठीक है। ये आप देख सकते हैं सारे हिंदी में सैम्पल क्वेश्चन के सहित पूरा सिलेबस दे रखा है। तो आप इसको या हिंदी में देखना चाहें तो हिंदी में देखें, इंग्लिश में देखना चाहें हिंदी इंग्लिश में देखें। Telegram Channel पे आपको मैं इसे दे दूंगा, वहाँ जाके आप ले लें। और बाकी पूरी वीडियो ध्यान से देखेंगे आप। अगर हम बात करें ugc NET exam की, तो यहाँ पर टोटल टेन सेक्शंस रहते हैं। सभी सेक्शंस को आपको बहुत ही अच्छे से पढ़ना होता है और इनमें से सभी सेक्शन से क्वेश्चन रहते हैं। फाइव क्वेश्चंस आपके सभी सेक्शन से रहेंगे और टेन सेक्शन होंगे तो टोटल पचास क्वेश्चन रहेंगे। सभी सेक्शंस के लिए दस मार्क्स रहते हैं, ठीक है। कहने का मतलब ये कि सभी क्वेश्चन के लिए दो मार्क्स रहेंगे और एक सेक्शन के लिए दस मार्क्स। तो ये डिटेल्स हैं। और अगर हम बात करें अन्य सारी यूनिवर्सिटीज़ की, तो वहाँ पर ये पैटर्न भले बदल सकता है। कभी-कभी वहाँ पे क्वेश्चंस कम पूछे जाते हैं, इसीलिए ये पैटर्न चेंज हो जाता है। बाकी सिलेबस यही रहेगा, बस उसमें क्वेश्चंस की कमी करते हैं। जैसे ugc NET में पचास क्वेश्चन पूछेगा, हो सकता है आप यूनिवर्सिटी में पच्चीस क्वेश्चन ही पूछे, बाकी सिलेबस वही रहता है। तो जैसे सेक्शंस की दस सेक्शंस की हम बात करें तो पहला आता है टीचिंग एप्टीट्यूड। टीचिंग एप्टीट्यूड में आप देखेंगे तो टीचिंग का नेचर, ऑब्जेक्टिव बहुत इंपॉर्टेंट होता है, characteristics and basic requirements, learners characteristics क्या होगा, फैक्टर अफेक्टिंग टीचिंग, जो टीचिंग को अफेक्ट करते हैं ऐसे फैक्टर्स, मेथड्स क्या होते हैं टीचिंग्स के, और टीचिंग्स एड्स क्या होते हैं, एंड इवेल्युएशन सिस्टम्स। ये चीज़ें जो है ये आपके बीएड से भी ली गई हैं और बीएड में भी लगभग लगभग ये पूछी जाती हैं। तो ये टीचिंग एप्टीट्यूड है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ से ugc NET में पाँच टोटल पाँच क्वेश्चंस आते हैं और दस नंबर के रहते हैं। फिर उसके बाद आता है आपका Research Aptitude. और Research Aptitude ये जो है भी यहाँ पे रिसर्च की मीनिंग, कैरेक्टरिस्टिक्स एंड टाइप्स क्या होते हैं। टाइप्स जैसे कि, अ, बेसिक रिसर्च, क्वालिटेटिव, क्वांटिटेटिव, ये सब, ये सब रिसर्च के टाइप्स हैं और इनकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती है, मीनिंग्स, स्टेप क्या होते हैं रिसर्च के। रिसर्च के स्टेप में सबसे पहले स्टेप्स आप क्या करेंगे, मतलब प्योरली आपका क्या रहेगा रिसर्च के लिए स्टेप। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, आप सबसे पहले एक क्वेश्चंस रखेंगे, मतलब आपका एक क्वेश्चन होगा, उस क्वेश्चन को आप खोजेंगे कि ऐसा क्या मैटर है जिस पर हमें रिसर्च करना चाहिए। तो पहला आपका प्योरली यही होगा। और फिर उसके बाद मेथड, मेथड के बाद रिसर्च एथिक्स क्या होगी, उसके बाद paper, article, workshop, seminar, conference and symposium, thesis writing. अच्छा, thesis writing and its characteristic and format. तो थीसिस राइटिंग में अगर हम फॉर्मेट की बात करें तो फॉर्मेट आपका किस प्रकार से होता है, इस सब चीज़ों में बहुत ध्यान देने की ज़रूरत है। यहाँ पे जब हम फॉर्मेट देखते हैं थीसिस राइटिंग का, तो यहाँ पर डिसर्टेशंस जो होता है उसकी ज़रूरत पड़ती है, और ये फॉर्मेट थीसिस राइटिंग का हमें डिसर्टेशन से ही मिलता है। और जब भी आप थीसिस राइटिंग करें, रिसर्च हुई है तो आप उसको कॉपी कर लेंगे जाके, तो ये दिक्कत हो जाएगी। आप ध्यान दें किस पे, बिब्लियोग्राफी पे। जैसे कोई टॉपिक आप ले रहे हैं तो उस पर जो रिसर्च हुई है उसकी बिब्लियोग्राफी देखें, उसमें दिया होता है कि कौन-कौन सी बुक से रीड किया गया है, क्या मैटर्स थे, तो वो बिब्लियोग्राफी को आप ध्यान दें और उस पर आप काम करें, तो आपको पता चलेगा, एक आइडिया मिलेगा कि इस इस बिब्लियोग्राफी से रिसर्च का ये जो प्रारूप है ये तैयार किया गया है। तो थीसिस राइटिंग बहुत ही सावधानी से की जाती है। इसके कैरेक्टरिस्टिक्स में सबसे पहले आपको बेसिक्स, क्वालिटेटिव, क्वांटिटेटिव ये सब चीज़ें डालनी होंगी। और रिसर्च का ऑब्जेक्टिव बहुत ज़रूरी होता है। जो भी जो रिसर्च की थीसिस होती है जो आप राइट करेंगे, तो थीसिस राइटिंग में जब इसका इसको जज किया जाता है तो इसमें मेन चीज़ यही देखी जाती है कि रिसर्च का ऑब्जेक्टिव क्या है। उसमें ये नहीं देखा जाता है कि ड्यूरेशन कितना लगा, खर्च कितना लगा, आपने कितनी मेहनत की, ये सब चीज़ें ना देख के उसकी ऑब्जेक्टिव्स को आप अच्छे रखिए, ठीक है। फिर आता है रीडिंग कॉम्प्रिहेंशंस। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में a passage to be set with questions to be answered. इसमें एक पूरा पैसेज होगा और उसको रीड करके आपको आंसर देना होगा। फिर कम्युनिकेशन है, कम्युनिकेट आप किस प्रकार से कर पाते हैं, नेचर क्या है कम्युनिकेशन का, कैरेक्टरिस्टिक्स, टाइप्स क्या होता है, barriers and effective classrooms communication, ये सब चीज़ें आपको देखनी होती हैं रिसर्च में, और इनसे भी क्वेश्चंस आते हैं अच्छे खासे। फिर आता है रीजनिंग। रीजनिंग थोड़ा सा मैथमेटिकल हो जाता है और इसमें जो अन्य आपके वनडे एग्जाम की रीजनिंग होती है उससे पाँच छः गुना कठिन होता है। इसको बहुत ध्यान से सीखने की ज़रूरत होती है। नंबर सीरीज के क्वेश्चन, लेटर सीरीज के कोड्स रहेंगे, रिलेशनशिप्स तथा क्लासिफिकेशन वगैरह रहेंगे। फिर आपका छठा आता है लॉजिकल रीजनिंग। लॉजिकल रीजनिंग में understanding the structure of arguments, evaluations, distinguishing deductive and inductive reasoning, verbal analogues, applied analogy, verbal classification, reasoning, logical diagrams, simple diagram relationship. और उसके बाद आता है मल्टी डायग्रामेटिक रिलेशनशिप। तो इन सब चीज़ों में वेन डायग्राम ये सबसे ज़्यादा टफ होता है। वेन डायग्राम में थोड़ा सा दिक्कत होती है हर जगह, तो ये सब चीज़ें आप ध्यान देंगे। डायग्रामेटिक्स रिलेशनशिप्स क्वेश्चन ज़्यादा होते हैं, ये मैं आपको भी सैंपल दिखा दूंगा, सारे सेक्शंस के सैंपल आपको दिखाए जाएंगे, आप वेट कीजिए। डाटा इंटरप्रिटेशंस में sources, acquisitions and interpretation of data, ये थोड़ा सा बायोस्टैटिक्स से मिल जाता है, क्वांटिटेटिव एंड क्वालिटेटिव डाटा जिसको कहते हैं हम, और ये रिसर्च इस पर बेस्ड, इसके क्वेश्चन ज़्यादा अच्छे होते हैं। Graphical representation and mapping of data, ये होता है कि जैसे आपको, अ, किसी एरिया को रिप्रेजेंट करना है तो आप उसकी मैपिंग किस प्रकार से करेंगे, ये भी ध्यान देना होता है। और जैसे एक क्लासरूम है, इसमें बहुत सारे बच्चे, बच्चे हैं और वो कैटेगरीज में डिवाइड हैं, तो आप उस कैटेगरीज की रिप्रेजेंटेशन कैसे करेंगे, तो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन, ये सब चीज़ें एमएससी में आपने पढ़ी होगी, बायोस्टैटिक्स जिसका स्टैटिस्टिक्स में है। तो इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, ये आईसीटी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इसको जानना जरूरी है, ये आपके उसमें बीएड में भी आता है। तो इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी ये थोड़ा सा आई मीनिंग, इसके एडवांटेज डिसएडवांटेज एडवांटेज क्या है, and general abbreviations and terminology, basic of internet and emailing. आजकल की जो ऑनलाइन क्लास, ऑनलाइन टीचिंग होती है, ये नेटवर्क इन्वायरमेंट आप कह सकते हैं इसको, तो इसीलिए आईसीटी आजकल ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। फिर आता है पीपल एंड इन्वायरमेंट, ये सेक्शन तो अच्छा ही है, यहाँ पे इन्वायरमेंट से तथा पोल्यूशन के, यहाँ पर मैटर ये करता है ना कि क्वेश्चन आपको घुमा फिरा के मिलते हैं थोड़ा सा, जैसे पीपल एंड इन्वायरमेंट इंट्रैक्शंस, यहाँ पे इंट्रैक्शन पे फोकस करना है, आप पूरा हिस्ट्री पे ना चले जाएं। सोर्सेस ऑफ पोल्यूशन कराए तो आप सिर्फ सोर्सेस पे ध्यान दें, पॉल्यूटेंट्स कह रहा है तो पॉल्यूटेंट्स देखें एंड इसके इम्पैक्ट क्या हो रहा है ह्यूमन लाइफ पे। फिर उसके बाद exploitations of natural and energy resources, ये चीज़ें हो गई। फिर नेचुरल हैजार्ड्स एंड मिटिगेशंस हैं। अब उसके बाद लास्ट आता है tenth, higher education system, governance and polity and administrations. इसमें थोड़ा सा आपका लॉ पर पढ़ना हो सकता है अच्छे से, तो इसके लिए लॉ पे भी ध्यान देंगे। स्ट्रक्चर किस प्रकार से इंस्टीट्यूशन का रहेगा हायर लर्निंग में एंड रिसर्च में अपने देश के, तो आप अपने देश के एजुकेशन सिस्टम को थोड़ा सा पढ़ेंगे अच्छे से। फॉर्मल एंड डिस्टेंस एजुकेशन क्या है, for professionals technical and general education क्या है, वैल्यू एजुकेशन, गवर्नेंस क्या है, पॉलिटी एंड एडमिनिस्ट्रेशंस तथा कॉन्सेप्ट एंड इंस्टीट्यूशन और उसका इंट्रैक्शंस क्या है, इंस्टीट्यूशंस के बारे में भी हमें ध्यान से देखना होगा। जैसे टीचिंग एप्टीट्यूड के सैम्पल्स आप देख सकते हैं, इसकी स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। वैसे इसको हम अपने Telegram Channel पे दे देंगे, आप इसको बहुत अच्छे से ध्यान से देख लेंगे। तो टीचिंग एप्टीट्यूड के ये क्वेश्चन है, पहला है was which one of the following is the main objective of teaching, to give information, to develop thinking power of student, तो यहाँ पे मेन क्वेश्चन का आंसर है कि to develop thinking power of student, यही मेन ऑब्जेक्टिव ऑफ टीचिंग का होना चाहिए कि आप अपने स्टूडेंट्स के थिंकिंग के पावर को डेवलप करें। इस तरह से क्वेश्चंस हैं। और उसके बाद ये रिसर्च एप्टीट्यूड है, इसके भी क्वेश्चन आप देख सकते हैं, ये सैम्पल क्वेश्चन है, ठीक है, आप इसको बहुत ध्यान से देखें। फिर होता है रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, ये आपको एक पैसेज मिलेगा, read the following passage and answer question number one to five. आप पैसेज को रीड करेंगे, फिर आप दिए हुए इन पांच क्वेश्चंस को आपको करना रहेगा, ठीक है। फिर आता है कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशंस में भी क्वेश्चंस रहेंगे। जैसे दूसरा क्वेश्चन आप देखिए, TV channel launched for covering only engineering and technology subject is known as. तो यहाँ पे Eklavya, the TV channel launched for covering only engineering and technology subject, मतलब जो इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी सब्जेक्ट्स को ही कवर करेगा, ऐसा टीवी चैनल कौन सा लॉन्च हुआ है? तो ये टीवी चैनल है एकलव्य, सी ऑप्शन यहाँ पे सही है। अब तो ये हमारा हो जाता है मेन ऑब्जेक्टिव्स के। और फिर उसके पांचवा आता है रीजनिंग इंक्लूडिंग मैथमेटिकल। यहाँ पे रीजनिंग की बात है और इसको भी आप ध्यान से देखेंगे। यहाँ पे कुछ मैथमेटिकल्स हैं, पांचवा क्वेश्चन आप देख सकते हैं, थोड़ा सा मैथमेटिकल है, ये सीरीज के क्वेश्चन है, नंबर सीरीज के। फिर लॉजिकल रीजनिंग में आप देखेंगे तो यहाँ पर डायग्रामेटिक ज़्यादा है रिलेशनशिप्स, तो ये रिलेशनशिप्स को प्रेजेंट करता है और इस तरह के क्वेश्चंस आएंगे। फिर उसके बाद यहाँ पे कुछ स्टेटमेंट एंड एजम्पशंस हैं जिसको कथन या निष्कर्ष आप कहते हैं। फिर उसके बाद आपके यहाँ पे डाटा इंटरप्रिटेशन आ जाता है, इसके क्वेश्चन में आपको स्टेटिस्टिक्स दिखेगी, तो यहाँ पर डाटा दिया रहेगा, उससे संबंधित क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। और फिर उसके बाद आठवां है information and communication technology, ICT के, ICT stand for, ICT stand for information and communication technology. तो इनमें कंप्यूटर्स, नॉलेज, नेटवर्किंग, इन सब चीज़ों के बारे में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पीपल एंड इन्वायरमेंट में, जिसमें इट इज़ बिलीव, पहला question, it is believe that our globe is warming progressively, this global warming will eventually result in, तो की दी है यहाँ पे मेल्टिंग ऑफ पोलर आइस। तीसरा क्वेश्चन आप देखें, Sundarban in Hooghly deltas is known as, तो सुंदरबन जो हुगली डेल्टाज है ये मैंग्रोव के नाम से जाना जाता है। तो चौथा है Sardar Sarovar dam is located on the river, तो सरदार सरोवर डैम जो है वो कहाँ पे है? तो ये नर्मदा नदी के तट पे है, या फिर नर्मदा नदी पे है, तट नहीं कर सकते। हायर एजुकेशन सिस्टम लास्ट है, गवर्नेंस, पॉलिटी एंड एडमिनिस्ट्रेशन। तो इसमें जो है क्वेश्चंस थोड़ा लॉ से रहते हैं। Which of the following is central university, कौन सी सेंट्रल यूनिवर्सिटी है? तो यहाँ पर सी देख रहे हैं, दिल्ली, ये सेंट्रल यूनिवर्सिटी है।
ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं होते हैं बस आपके। अब देखिए यहाँ पे चौथा क्वेश्चन है, the reservation of seat of women in the Panchayat Raj institution is, तो वुमेन की सीट्स कितनी है, तो तैंतीस परसेंट ऑफ टोटल सीट्स हैं। फिर उसके बाद मैच करना है लिस्ट्स का, ठीक है। तो दोस्तों ये रही सिलेबस के साथ कुछ सैम्पल क्वेश्चंस के साथ पूरी वीडियो। उम्मीद है आपको अच्छी लगी होगी। अब इस सिलेबस के अकॉर्डिंग हम क्वेश्चंस कराते जाएंगे धीरे धीरे करके, और उम्मीद है कि आप लोग इसमें सहयोग देंगे। तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।